क्या आप भी उन बच्चों में से एक हैं जिनको हमेशा यही लगता है कि भाई दो साल हो गए प्रिपरेशन करते हुए या तीन साल हो गए प्रिपरेशन करते हुए, भाई जिन लोगों के साथ अपनी प्रिपरेशन चालू करी थी, यहां तक कि जिन दोस्तों के साथ बैठ के सेल्फ स्टडी तक करी थी, भाई उन सबका सिलेक्शन हो गया। वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी बैंक में लगे हुए हैं या किसी और गवर्नमेंट जॉब में लगे हुए हैं, और यहाँ मैं आज भी अपनी प्रिपरेशन ही कर रहा हूं या कर रही हूं। और आपको हमेशा अंदर फ्रस्ट्रेशन में बस यही थॉट्स आते हैं कि भाई मैं कहाँ कमी छोड़ रहा हूँ, या ऐसा क्या हो रहा है जो मैं नहीं कर पा रहा हूँ। भाई मैंने भी उतना ही हार्डवर्क करा, भाई मैंने भी वही कोचिंग ज्वाइन करी, वही स्टडी मटेरियल से पढ़ा, बट ऐसा क्यों है कि मैं आज भी प्रिपरेशन ही कर रहा हूँ। गाइस एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है और ये ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में बहुत ज्यादा लोग बात करना नहीं चाहते हैं। बिकॉज अगर घर में देखें अपने तो आपके मम्मी पापा हमेशा यही बोलते हैं कि भाई इसका दिमाग तो अच्छा है बट मेहनत थोड़ी कम करता है या मेहनत थोड़ी कम करती है। टीचर्स से बोले तो वो भी हमेशा यही बोलते हैं कोई हार्डवर्क में कमी है पर दिमाग अच्छा है। दोस्त भी हमेशा यही बोलते हैं कि भाई एक साल और लगा दे, तेरा सिलेक्शन पक्का है। बट गाइस आपकी गलतियों के बारे में कोई भी बात नहीं करता है, कोई भी आपको आपके फेस पे आके ये नहीं बताता है कि आप क्या गलतियां कर रहे हैं जिसके वजह से तीन साल हो गए हैं या दो साल हो गए हैं या एक साल भी हो गया है और आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है। Because guys according to me, अगर मैं फ्रैंकली बात करूं आपसे तो अगर आप किसी चीज को दो या तीन साल देते हैं तो आपको उस चीज में प्रो हो जाना चाहिए, मतलब आपको उस लेवल पे पहुंच जाना चाहिए कि आप खुद पढ़ने के बाद आगे लोगों को गाइड भी कर सकें। तो अगर आप उस लेवल तक नहीं पहुंच पा रहे हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आपसे वो बहुत बड़ी गलती हो रही है जिसके बारे में ना आपने कभी खुद से बात करी है और ना किसी और ने आपसे बात करी है। तो इसी वजह से आज के जो अपना सेशन में हम बात करेंगे उन्हीं सारी गलतियों के बारे में और आपको बताएंगे फ्रैंकली कि आप क्या गलतियां कर रहे हैं जिसकी वजह से इस बार भी आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। गाइस देखो, जो भी बच्चा किसी भी एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाता है तो वो मेजर बस तीन ही रीजंस होते हैं हर उस फेलियर के पीछे। भाई पहला होता है you are not intelligent enough, कि भाई आप उतने इंटेलिजेंट ही नहीं है कि आप ये एग्जामिनेशन निकाल पाए। दूसरा होता है कि हो सकता है कि आप इस जॉब को रिस्पेक्ट ही ना करते हो, भाई आप अपने मन में कभी ये ना मानते हो कि भाई मेरे लिए ये जॉब कुछ एक रिस्पेक्ट रखती है। भाई आपको हमेशा ये लगता है कि भाई मेरे घर वाले बोलते हैं सरकारी नौकरी होनी चाहिए, मेरे दोस्तों के पास या मेरे पड़ोसियों के पास एक सरकारी नौकरी है, तो मैं भाई कोशिश ये करता हूँ कि घर वालों को दिखाने के लिए एक सरकारी नौकरी की प्रिपरेशन चालू कर देता हूँ। भाई करनी तो मुझे है नहीं, बट चलो घर वालों को दिखाने के लिए, घर वालों को मन रखने के लिए ये सरकारी नौकरी की प्रिपरेशन चालू कर देते हैं, ठीक है। और तीसरा रीजन होता है कि आपकी अप्रोच उस एग्जामिनेशन के लिए ही गलत है। गाइस अगर इन तीनों रीजंस की बात करें तो पहला रीजन मैं नहीं मानता कि कोई भी बच्चा कभी हो सकता है। भाई आप इंटेलिजेंट नहीं है, ये मैं कभी नहीं मान सकता, बिकॉज गाइस इस एग्जामिनेशन के लिए आपकी इंटेलिजेंस से ज्यादा आपकी प्रैक्टिस काम करती है। भाई ऐसे मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं जिन्होंने अच्छे खासे एनआईटी से इंजीनियरिंग करी है और वो भी इस एग्जामिनेशन को क्लियर नहीं कर पाए। और मैंने ऐसे भी बहुत सारे बच्चे देखे हैं थर्ड टीयर कॉमर्स कॉलेज से ग्रेजुएट करके आए हैं और उन्होंने अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में इस एग्जामिनेशन को क्लियर कर लिया। इसका मतलब इंटेलिजेंस और टैलेंट यहाँ काम नहीं करता है, यहाँ काम करता है आपका हार्ड वर्क, आपका स्मार्ट वर्क और आपकी प्रैक्टिस, ठीक है।
अगर दूसरे रीजन की बात करें कि आपको इस जॉब की रिस्पेक्ट नहीं है, गाइस अगर ऐसा है तो मैं आपको आज फ्रैंकली यही बोलूंगा कि अगर ऐसा है तो अपना आगे का टाइम आप वेस्ट मत करिए। भाई आप ऑलरेडी इसमें दो साल या तीन साल अगर दे चुके हैं तो आगे एक भी दिन और मत दीजिए इस चीज को। गाइस उस चीज में जाओ जहां अपना मजा है, भाई उस चीज में जाओ जहां कुछ पैशन है। गाइस हो सकता है कि आपको लगता हो कि आपको फोटोग्राफी बहुत अच्छी लगती है, फोटोग्राफी परस्यू करो। गाइस हो सकता है आपको गिटार बजाना अच्छा लगता है, उसमें आगे परस्यू करो। हो सकता है आपके अंदर कोई और आर्टिस्टिक क्वालिटी हो, उसको परस्यू करो। या इसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीजें हैं। गाइस आप ब्लॉगिंग कर सकते हैं, वीलॉगिंग कर सकते हैं और ढेरों हजारों चीजें कर सकते हैं। और इसके बाद भी अगर आपको लगता है कि आपको आपका पैशन ही नहीं पता, तो गाइस प्राइवेट जॉब्स तो हमेशा ही आप लोगों के लिए ओपन है। हाँ सैलरी थोड़ा कम होगा, बट स्टार्टिंग सैलरी कम लेने के बाद अगर आप उसमें भी मेहनत करेंगे तो उसमें भी आप बहुत अच्छे लेवल तक पहुंच सकते हैं और अच्छी खासी सैलरी ले सकते हैं, ठीक है। और तीसरा रीजन होता है कि आपके एग्जाम को लेके अप्रोच ही गलत है। तो भाई अगर आपकी अप्रोच ही गलत है तो भाई एग्जामिनेशन निकलना तो आप भूल ही जाओ, एग्जामिनेशन कभी नहीं निकल सकता। चाहे अगले पांच साल भी दे दोगे ना तो गलत अप्रोच के साथ पॉजिटिव छोड़ो, नेगेटिव डायरेक्शन में ही आगे बढ़ते रहोगे। तो मतलब इन तीनों रीजंस में सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है हमारा right approach. How to choose your right approach. और आप सबसे ज्यादा गलतियां कहां करते हो कि आप पॉजिटिव में आगे बढ़ने की जगह और माइनस में पीछे जाना चालू हो जाते हो। तो भाई आज बात करेंगे टोटल सेवन रीजंस की। भाई वो सात रीजन, वो सात मिस्टेक्स जो आप हमेशा कमिट करते होगे, एंड I am sure कि ये सातों की सातों मिस्टेक्स को आप पढ़ के समझ आएगा कि हाँ आप भी ये मिस्टेक्स हमेशा कमिट करते हो, ठीक है। तो पहली मिस्टेक की बात करते हैं और वो है always searching for shortcut tricks. Guys देखो, मैं हमेशा आपको हजार बार इस चैनल पे ही बोल चुका हूं कि आपको अगर अपना एग्जामिनेशन निकालना है तो भाई आपको अपने फंडामेंटल्स पे काम करना चालू करेगा। भाई आपको अपने कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे काम करना चालू करना पड़ेगा। भाई आपको अपने कोर पे काम करना चालू करना पड़ेगा। भाई अगर मैं आपको आज बोलूं कि भाई आपको टाइम एंड वर्क का मैं एक एक्स वाई जेड टॉपिक उठा के दे दूं और वो एक्स वाई जेड एक क्वेश्चन हो आपके सामने, तो भाई आपको पता होना चाहिए कि भाई टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करते हैं। बट आजकल के प्रिपरेशन में एक सबसे बड़ा जो लैक हो रहा है वो इस वजह से हो रहा है because सारे के सारे बच्चे कहीं ना कहीं शॉर्टकट ट्रिक्स को ढूंढते रहते हैं। भाई किसी को फंडामेंटल बिल्डिंग में टाइम नहीं देना है, किसी को कॉन्सेप्ट बिल्डिंग में टाइम नहीं देना है, किसी को अपने कोर बिल्डिंग में टाइम नहीं देना है। भाई सबको शॉर्टकट ट्रिक चाहिए, भाई सबको वो छोटे छोटे कैप्सूल चाहिए। भाई टाइम एंड वर्क का सर हमें वो कैप्सूल दे दो जिसमें दो चार शॉर्टकट ट्रिक को हम भाई हम तो सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। या टाइम स्पीड डिस्टेंस का कैप्सूल दे दो, या सर आपको इंग्लिश में सर हमको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का एक कैप्सूल दे दो, या पैराजंबल का एक कैप्सूल दे दो, या रीजनिंग की बात हुई तो सर इनपुट आउटपुट का एक कैप्सूल दे दो, सर हमको तो बस शॉर्टकट ट्रिक्स बता दो, हम सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। सो गाइस अगर आप भी इनमें से ही एक स्टूडेंट हैं, आप इनमें से ही एक कैंडिडेट हैं, मार्क my word आपका एग्जामिनेशन कभी नहीं निकलेगा जब तक आप अकेले शॉर्टकट ट्रिक्स के पीछे भागते रहेंगे। भाई आपको अपने कॉन्सेप्ट बिल्डिंग को एम करना पड़ेगा, हर टॉपिक को आपको ऐसे एम करना पड़ेगा कि उसका कॉन्सेप्ट बहुत स्ट्रांग हो। आपको पता होना चाहिए कि भाई अगर टाइम स्पीड डिस्टेंस का कोई क्वेश्चन आ गया तो भाई वो तो मुझसे होगा ही होगा, या प्रॉफिट एंड लॉस का कोई क्वेश्चन आ गया तो वो तो मुझसे होगा ही होगा। गाइस because आप अगर प्री एग्जामिनेशन में, मेंस एग्जामिनेशन में देखेंगे तो जो आपका एग्जामिनेशन का पेपर सेट करते हैं वो एक इनोवेटिव टाइप के क्वेश्चंस कभी-कभी लेके आते हैं और आप हमेशा ये देखोगे कि मैक्सिमम बच्चे वो क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते। भाई कई बार ऐसा देखा होगा आपने कि एक बार SBI PO के मेंस एग्जामिनेशन का मैथ्स का कट ऑफ गया था जीरो। जीरो क्यों? बिकॉज उनके जितने भी क्वेश्चंस थे वो सारे के सारे फंडामेंटल बिल्डिंग में उन्होंने पूछ लिए और हुआ क्या भाई, सारे के सारे बच्चों का था वहां पे बंठाधार, सबके सब या तो नेगेटिव मार्किंग लेके आ गए या जीरो मार्क लेके आ गए। And guys you will be amazed, zero marks वाला बच्चा भी उस साल एसबीआई में सिलेक्ट हो गया था। तो आपको ये चीज समझ आएगी कि भाई शॉर्टकट ट्रिक्स की वजह से कितना ज्यादा नुकसान हो रहा है। अब गाइस इसके साथ एक और चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है can skip some not that essential classes. अब गाइस यहाँ सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आ रहा है कि यूट्यूब पे और अनअकैडमी पे इतनी ढेरों क्लासेस चालू हो चुकी हैं और उनमें से मैक्सिमम क्लासेस हैं नॉन एसेंशियल क्लासेस। अब मैं इन क्लासेस को नॉन एसेंशियल क्यों बोलता हूं गाइस? देखो इसमें बहुत सारी क्लासेस ऐसी हैं जो जिनका ऐसे नाम होता है एडिटोरियल क्लासेस, या जिनका नाम होता है रीडिंग क्लासेस, या जिनका नाम होता है स्किमिंग क्लासेस, या जिनका नाम होता है शॉर्टकट ट्रिक क्लासेस। अब गाइस आप मुझे ये बताओ कि अगर इंग्लिश सेक्शन में आपको रीडिंग करनी ही नहीं आएगी तो आप स्किमिंग कैसे करोगे, और अगर आपको रीडिंग और स्किमिंग ही नहीं आएगी तो आप एडिटोरियल कैसे पढ़ोगे? और अगर आप ये चाहते हो कि ये सारी चीजें आपको छोड़ के कोई और आपके लिए करे और वो करेगा और आपका एग्जामिनेशन निकलेगा, तो भाई ये तो आपकी सबसे बड़ी भूल होनी चाहिए। और आपको भी समझ आना चाहिए कि गाइस कितनी बड़ी गलती है आप लोगों की ये कि आप अभी तक ये नहीं समझ पाए कि नॉन एसेंशियल क्लासेस को, नॉन एसेंशियल मेंटोर्स को, नॉन एसेंशियल चैनल्स को आपको छोड़ना पड़ेगा। गाइस इनके पीछे भागना आपको छोड़ना पड़ेगा। जो आपका टाइम है जो आप एडिटोरियल क्लासेस में लगाते हो या स्किमिंग क्लासेस में लगाते हो या शॉर्टकट ट्रिक की क्लासेस में लगाते हो, इनको आप अपने फंडामेंटल बिल्डिंग में लगाओ, इनको आप अपने मॉक टेस्ट में लगाओ, इनको आप अपने मॉक टेस्ट के एनालिसिस में लगाओ, इसको आप अपने नए नए पैटर्न के क्वेश्चंस करने में लगाओ, ज्यादा से ज्यादा नई नई चीजें एक्सप्लोर करने में लगाओ, बट सही जगह टाइम लगाओ, बिकॉज सही जगह टाइम लगाओगे तो सही रिजल्ट मिलेगा और सही रिजल्ट मिलेगा तो सही तरीके से सिलेक्शन हो पाएगा। तो ये रही आपकी मिस्टेक नंबर वन। अब मिस्टेक नंबर टू देखते हैं भाई, वो है don't know what to skip and what to attempt. Guys ये इतनी इंपॉर्टेंट मिस्टेक है एंड I am sure कि आप लोगों को ये बाय हार्ट पता होगा। और गाइस एग्जाम देने के बाद कई सारे बच्चे मुझसे हर बार यही बोलते हैं कि सर इस बार बस ये वाला क्वेश्चन हम फंस गए थे इस क्वेश्चन में, नहीं तो एग्जामिनेशन तो पक्का निकाल लेते, या सर इस क्वेश्चन में इतना ज्यादा प्रॉब्लम आ गया कि बस होते होते आंसर आते आते आंसर आया नहीं और हमारा पांच मिनट वेस्ट हो गया उस क्वेश्चन में। तो भाई यहाँ पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, इसको बोलते हैं ईगो स्वीप्स इन, कि भाई हम क्वेश्चन तो पूरे मन से करने गए थे बट कहीं ना कहीं हमारा ईगो बीच में आ गया और क्वेश्चन होने की बजाय हमारा टाइम वेस्ट हो गया। तो भाई आपको पता होना चाहिए एग्जामिनेशन में बैठने से पहले कि आपको किन क्वेश्चंस को स्किप करना है और किन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। अब ये चीज आपको कैसे आएगी भाई, यहां सबसे ज्यादा जो आपकी मदद करेंगे वो है आपकी practical strategy, that is mock test strategy. और आप जब अपनी प्रिपरेशन करते हैं तब आपको प्रिपरेशन में ये समझना चाहिए कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है और आपकी वीकनेसेस क्या है, क्योंकि जिस दिन आपको समझ आ गया कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है, उस दिन आप उस क्वेश्चंस को उस एक नजरिए से देखने की कोशिश करोगे। गाइस अगर मैं आपको फ्रैंकली बताऊं तो मेरा मैथमेटिक्स में एक टॉपिक है टाइम स्पीड डिस्टेंस, उसमें मैं कभी उतना कंफर्टेबल फील नहीं कर पाया कि उसका क्वेश्चन आते ही मैं हैंड्स डाउन उस क्वेश्चन के सॉल्यूशन में लग जाऊं। तो मेरी क्लियर कट स्ट्रैटेजी क्या थी कि टाइम स्पीड डिस्टेंस का अगर कोई क्वेश्चन आया है क्वांट में तो मैं उस क्वेश्चन को छोड़ देता था, स्किप करता था लास्ट के लिए। भाई अगर मेरे पास टाइम बचा, भाई अगर मेरे स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स जिसमें मैं हमेशा कॉन्फिडेंट फील करता हूं, अगर मैं वो सारे टॉपिक्स मेरे खत्म हो गए और टाइम बचा, तब मैं टाइम स्पीड डिस्टेंस के क्वेश्चंस को देखूंगा, और नहीं तो मैं उन क्वेश्चंस को स्किप कर दूंगा और मैं अपने ओवरऑल स्कोर को बूस्ट करने की कोशिश करूंगा। ठीक है, दूसरी मिस्टेक क्या करते हैं बच्चे, करते हैं गेस वर्क। अब गेस वर्क से होता क्या है भाई, पहले तो पांच मिनट एक क्वेश्चन में दे दिए, भाई पांच मिनट वेस्ट कर दिए। अब आपको क्या लगता है भाई पांच मिनट इस क्वेश्चन के दे दिए, अब या तो ऑप्शन ए होगा या बी होगा या सी होगा, अब इन तीनों में से एक ऑप्शन होगा, चलो ए मार देते हैं या चलो बी मार देते हैं। अब यहाँ पे आपका गेस वर्क चालू हो जाता है। भाई यहाँ पे आप ये चीज भूल जाते हो कि भाई एग्जामिनेशन में नेगेटिव मार्किंग नाम की भी एक चीज होती है जो आपको एक नंबर तो नहीं देगी बट माइनस 0.25 करवा देगी। मतलब जहां आप एक नंबर लेने गए थे वहां माइनस सवा नंबर करा के वापस आ जाते हो। तो गेस वर्क भी नहीं करना है, और ये आप हमेशा करते हो और ये आपको भी पता है। और आखिरी जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे वो है सिलेक्ट टू रिजेक्ट। गाइस मैं हमेशा आपको ये पॉइंट बोलता हूं कि भाई किन क्वेश्चंस को करना है ये पता होने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि किन क्वेश्चंस को आपको नहीं करना है, भाई किन क्वेश्चंस को देखते ही छोड़ना है। जैसे मैंने आपको बताया अपना एक्सपीरियंस टाइम स्पीड डिस्टेंस के साथ, वही हर सेक्शन में आपको उस टॉपिक के बारे में पता होना चाहिए। That is you now will work on selection for rejection process. Guys अपनी स्ट्रेंथ बनाओ, अपनी वीकनेसेस पकड़ो, समझो आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेसेस क्या है, उन पे काम करो, स्ट्रेंथ को और इंप्रूव करो, वीकनेस पे काम करो और कोशिश करो कि वीकनेस कम वीक हो और हो सके तो भाई स्ट्रेंथ बन पाए। और finally at the day of the examination अगर लगता है कि भाई ये मेरा बहुत वीक है तो उसको हमें रिजेक्ट करना है, उस पर हमें एक सेकंड का भी टाइम इन्वेस्ट नहीं करना है। ठीक है गाइस, तो ये रही हमारी मिस्टेक नंबर टू। अब बात करते हैं अपनी मिस्टेक नंबर थ्री की, और ये सबसे इंपॉर्टेंट मिस्टेक है जो बच्चे हमेशा कमिट करते हैं, वो है more hours equals to more study equals to more knowledge. Guys according to me ये एक वो इक्वेशन है जिसने ना जाने कितने सारे बच्चों के सपने तोड़े हैं या कितने सारे घर वालों को गलत भ्रम में रखा है बच्चों ने, जिसमें उन्होंने ये बताया है कि भाई हम तो ज्यादा घंटे पढ़ते हैं इसका मतलब हम ज्यादा पढ़ाई करते हैं, और हम ज्यादा पढ़ाई करते हैं इसका मतलब हमें ज्यादा नॉलेज है। बट गाइज ये सबसे बुलशिट इक्वेशन है इस पूरी प्रिपरेशन की, बिकॉज ऐसा कभी नहीं होता कि आप ज्यादा घंटे बैठ के पढ़ रहे हैं तो आप एक्चुअली में पढ़ाई कर रहे हैं, और आप जो एक्चुअली में पढ़ाई कर रहे हैं वो एक्चुअली में आपके दिमाग में घुस भी रहा है और आपको कुछ नॉलेज भी दे रहा है। बिकॉज यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म आता है, वो है एफिशिएंसी वर्सेस इफेक्टिवनेस। भाई आप हमेशा कोशिश करते हो अपनी एफिशिएंसी के पीछे भागने की, और मैं हमेशा बोलता हूं कि आप अपनी इफेक्टिवनेस के पीछे भागो। भाई आप बोलते हो कि हम ज्यादा घंटे पढ़ रहे हैं मतलब ज्यादा घंटे पढ़ाई हो रही है मतलब ज्यादा नॉलेज मिल रही है, और मैं बोलता हूं कि भाई कम घंटे पढ़ो बट इफेक्टिवली पढ़ो, भाई कम टाइम दो बट इफेक्टिव टाइम दो। भाई मुझे दस घंटे या आठ घंटे या बीस घंटे आपके दिन के नहीं चाहिए, मुझे चाहिए कि आप पांच या छह घंटे ही दिन के दो, बट ऐसे पढ़ाई करो कि अगर मैं आपसे रात को नींद में भी पूछूं कि आपने उस दिन पांच छह घंटे में क्या पढ़ा था, तो आपको वो बाय हार्ट याद होना चाहिए। और वो बाय हार्ट याद होने के लिए आपको अपनी इफेक्टिवनेस पे काम करना पड़ेगा, एफिशिएंसी छोड़ के इफेक्टिवनेस की तरफ जाना पड़ेगा। तो इसका मतलब more hours is not equal to more study and absolutely not equal to more knowledge. तो भाई इसका मतलब जितने घंटे पढ़ो अच्छे से पढ़ो, चाहे कम घंटे पढ़ो, ठीक है। और भाई दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है don't study to show it to anybody. भाई आपको अपने घर वालों को दिखाने के लिए नहीं पढ़ना है, अपने दोस्तों को दिखाने के लिए नहीं पढ़ना है, आपको खुद के लिए पढ़ना है, खुद के सिलेक्शन के लिए पढ़ना है। भाई prepare for your selection this time, और वो तभी होगा जब अपने इफेक्टिव स्टडीज की तरफ आगे बढ़ोगे, ठीक है। तो भाई एफिशिएंसी छोड़ो, इफेक्टिवनेस के पीछे जाओ। भाई कम टाइम पढ़ो पर अच्छा पढ़ो, ऐसा पढ़ो कि भाई बाय हार्ट हर एक चीज हमेशा याद रहे, ठीक है। तो भाई अब बढ़ते हैं अपनी मिस्टेक नंबर फोर की तरफ, और भाई वो भी एक बहुत कॉमन मिस्टेक है, और वो है preparing for mains only after prelims. अब भाई जब हमारा नोटिफिकेशन आता है तो नोटिफिकेशन से लेके आपका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में अराउंड दो से तीन महीने का गैप रहता है। बट बच्चे हमेशा यही गलती करते हैं कि उन दो से तीन महीनों में लगातार प्रीलिम्स की प्रिपरेशन करते रहते हैं। मतलब आप दो से तीन महीने अपने प्रीलिम्स की प्रिपरेशन को देते हो, ठीक है, बट प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन के बाद रिजल्ट का वेट करते हैं, और रिजल्ट के बाद मेंस एग्जामिनेशन बचते हैं अपने पंद्रह से बीस दिन। मतलब जहां हम दो से तीन महीने देते हैं एक लोअर लेवल के एग्जामिनेशन को, अपने प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन को, वहीं बस पंद्रह से बीस दिन बचते हैं हमारे पास अपनी मेंस एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन के लिए। तो इसका मतलब समझ लो कितना बड़ा ड्रॉबैक है यहाँ पे। भाई आप जिस चीज को आपको ज्यादा टाइम देना चाहिए उसको आप टाइम देते ही नहीं हो, और जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है, जो बहुत ईजी एग्जामिनेशन है, भाई अकॉर्डिंग टू मी अगर कोई बच्चा अच्छे से दो तीन महीने स्टार्टिंग से प्रिपरेशन करे तो वो किसी भी बैंक या इंश्योरेंस एग्जामिनेशन को प्रीलिम्स तो पहले ही अटेम्प्ट में क्लियर कर सकता है, ठीक है। बट प्रॉब्लम तो हमेशा मेंस एग्जामिनेशन की है ना भाई, बिकॉज मेंस एग्जामिनेशन तो हमारा डिफिकल्ट एग्जामिनेशन है। भाई प्रीलिम्स में आपके एक बार चलो शॉर्टकट ट्रिक्स चल भी जाएंगे, but mains examination is all about your fundamental building. और भाई फंडामेंटल्स में तो आप लोग वैसे भी कभी काम करते ही नहीं हो, बिकॉज आपको तो शॉर्टकट्स में मजा आता है। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है भाई? इसका एक श्योर शॉर्ट सोल्यूशन जिसको मैं हजार बार पहले भी चैनल पर बता चुका हूं, वो है प्रिपेयर इन एलओडीज। एलओडीज होते हैं लेवल ऑफ डिफिकल्टी। भाई मैं हमेशा आपको बोलता हूं कि तीन स्टेज में अपने एलओडीज को डिवाइड करो, level of difficulty one, level of difficulty two and level of difficulty three. और इस चीज को आपको अपने हर सेक्शन में इंप्लीमेंट करना है। भाई अगर आज एक मैथ्स का टॉपिक उठाते हो, फॉर एग्जाम्पल आपने सबसे पहले उठाया प्रॉफिट एंड लॉस, तो भाई प्रॉफिट एंड लॉस उठाओ और उसका एलओडी वन सॉल्व कर लो, ठीक है। अब अगला आपको लगता है कि भाई मुझे प्रोबेबिलिटी करना है, बिल्कुल प्रोबेबिलिटी उठाओ और उसका लेवल वन सॉल्व करो। इसके बाद आपको लगता है सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट करना है, वो उठाओ उसका लेवल वन करो। भाई लेवल वन का मतलब होता है डायरेक्टली फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस।
तो आप सारे टॉपिक्स उठाओ और सबका फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस कर लो, मतलब सबका एलओडी 1 सॉल्व करो, ठीक। मतलब एलओडी 1 जैसे ही हो जाएगा आपको हर टॉपिक का मिनिमम बेसिक चीजें आ जाएंगी, फंडामेंटल बिल्डिंग आ जाएगी और उसके साथ साथ बेसिक सारे फॉर्मूला याद हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद जैसे ही सारे टॉपिक्स का लेवल 1 हो जाता है, इसके बाद लेवल 2 चालू करो। भाई level 2 profit and loss, level 2 probability, level 2 S I C I, level 2 alligation mixture, सारे टॉपिक्स के लेवल 2 चालू करो। अब लेवल 2 में क्या होगा, लेवल 2 में आपके फॉर्मूला के साथ साथ थोड़े आपका दिमाग की भी जरूरत रहेगी और लेवल 2 वाले क्वेश्चंस आते हैं आपके प्रीलिम्स में। मतलब जैसे ही आप लेवल 2 के क्वेश्चन सॉल्व करोगे आपके प्रीलिम्स की प्रिपरेशन हो जाएगी और लेवल 2 सॉल्व होते ही आप बढ़ जाओ अपने लेवल 3 की तरफ। भाई इन सारे टॉपिक्स की फिर उठाओ लेवल 3 और गाइस लेवल 3 के टॉपिक्स जो हैं वो आपके बेसिक फंडामेंटल बिल्डिंग पे ही रहेंगे, मतलब उनमें ना ज्यादा आपके कोई फॉर्मूले लगेंगे और ना ज्यादा कोई शॉर्टकट ट्रिक्स लगेंगे, उसमें आपको बेसिक फंडामेंटल्स अगर आते होंगे तो उन क्वेश्चंस को अप्रोच कर पाओगे। और लेवल 3 के जो क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं आपके मेंस एग्जामिनेशन में। तो मतलब अगर इस तरीके से प्रिपरेशन करते हुए आगे चलोगे तो बाय द टाइम आप प्रीलिम्स एग्जामिनेशन तक पहुंचोगे आपके लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 तीनों लेवल्स के क्वेश्चन हो जाएंगे। तो इसका मतलब प्रीलिम्स के टाइम पे आप मेंस की प्रिपरेशन तक कर चुके होगे, तो भाई आपका प्रीलिम्स तो कभी रुकेगा ही नहीं। और इस बार आपको मेंस के लिए बस 15-20 दिन नहीं बल्कि वो पहले 3-4 महीने और 15-20 दिन, मतलब आपको 4-5 महीने मिलेंगे आपकी मेंस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के लिए। तो सोचो कितना तगड़ा उस एग्जामिनेशन को फोड़ के आ सकते हो अगर इस तरीके से प्रिपरेशन करोगे तो। So guys I am sure कि ये स्ट्रैटेजी समझ रहे होगे आप लोग कि कैसे आपको एलओडीज में प्रिपेयर करना है। और गाइज अगर ये स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट कर पाओ तो भाई I am damn sure कि अगला एग्जामिनेशन आप जरूर निकालोगे और फिर आप वापस आओगे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करने कि sir I am selected in X Y Z bank and sir आपकी ये वाली ट्रिक 100% काम कर गई, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं अपनी मिस्टेक नंबर 5 की तरफ, वो है रिवीजन। अब भाई रिवीजन के आगे लगा है एक बहुत बड़ा सा क्वेश्चन मार्क, और इस क्वेश्चन मार्क का मतलब ये है कि भाई मैक्सिमम बच्चों को तो ये पता ही नहीं होता कि भाई रिवीजन क्यों करना है, कि रिवीजन का काम क्या है। भाई हम हर दिन तो 5-6 घंटे पढ़ रहे हैं, भाई सर ने बोला कि 10-11 घंटे नहीं पढ़ना, तो भाई मैं तो 5-6 घंटे हर दिन पढ़ रहा हूँ, तो अब रिवीजन की क्या जरूरत है। तो भाई आप लोग मुझे ये बताओ कि आप लोग इंसान हो या मशीन। भाई अगर एक हफ्ते में 6 दिन 5-6 घंटे भी पढ़ोगे तो मतलब 30-40 घंटे जो पढ़ाई करोगे एक हफ्ते के 6 दिन में, तो क्या आपको वो चीज 2 महीने बाद याद रहेगी? बिल्कुल भी नहीं। तो गाइस इसीलिए मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि जो आपका वीक है आप उसको 2 हिस्सों में डिवाइड करो। एक हिस्से में रखो 6 दिन अपने, एक हिस्से में रखो अपना एक दिन। 6 दिन में करो बहुत भयंकर पढ़ाई, धुआंधार पढ़ाई, बट अपनी इफेक्टिव पढ़ाई। और वही जो आपका लास्ट 7वां दिन बचता है उस दिन करो अपना धुआंधार रिवीजन। एक हफ्ते में जो भी पढ़ा है उस हर एक टॉपिक को उठाओ, रिवाइज करो। गाइस रिवाइज करने में आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर आपने कोई एक मैथ का टॉपिक उठाया है या फॉर एग्जांपल आपने इंग्लिश का ही कोई टॉपिक उठाया है, भाई मान के चलो आपने उस हफ्ते में एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस करे, भाई आपको 30-40 नए पैटर्न के एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन मिले, तो अब ये बताओ कि 30-40 एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन को रिवाइज करने में कितनी देर लगेगी? मुश्किल से 10 मिनट। और उस 10 मिनट में आपको वो पूरे का पूरा हफ्ता आपकी आंखों के सामने से एक बार निकाल लोगे, और जैसे ही आंखों के सामने से एक बार निकालोगे वो चीज आपके लिए फ्रेश हो जाएगी, और आपके अगले मॉक टेस्ट में अगर वो क्वेश्चन आ जाएगा तो आपकी और रिवीजन हो जाएगा। तो इसका मतलब समझ लो कि रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है अपनी चीजों को अपने मेमोरी में रखने के लिए। तो हमेशा यही कोशिश करो कि अपना जो वीक है उसको दो हिस्सों में डिवाइड करो, 6 एंड 1, 6 दिन पढ़ाई करो, एक दिन रिवीजन करो। ऐसा करोगे तो मार्क माय वर्ड्स अगले ही एग्जामिनेशन में वापस आओगे इस वीडियो के कमेंट में ये बताने के लिए कि सर सिलेक्शन हो गया और रिवीजन ने तो बहुत ज्यादा मदद करी है। ठीक है, तो भाई रिवीजन मत छोड़ना, और रिवीजन अगर नहीं करते हो तो भाई जल्दी से रिवीजन चालू कर दो। ठीक है, तो अब बढ़ते हैं अपनी मिस्टेक नंबर 6 की तरफ। और गाइस मिस्टेक नंबर 6 है zero focus on descriptive section. अब गाइस ये एक ऐसा टॉपिक है या एक ऐसा सेक्शन है जिसके बारे में कोई भी बात नहीं करता। ये एक ऐसा बेचारा अनटचेबल टाइप का टॉपिक है कि भाई जब तक मेंस एग्जामिनेशन के आखिरी 2 दिन नहीं बचे होते कोई भी डिस्क्रिप्टिव सेक्शन की बात नहीं करेगा आपसे। आपको कोई नहीं बताएगा क्या ऐसे करना है, कोई नहीं बताएगा क्या लेटर करना है, ना आप कभी एफर्ट्स डालोगे इस चीज में। और ये बेचारा सेक्शन हमेशा इग्नोरेंट फील करता है, हमेशा जीरो फोकस में ही रह जाता है। तो अब आपको क्या करना है गाइस, यहाँ पे एक बहुत ही क्लीशे लाइन बोलना चाहूंगा, वो ये है कि अगर डिस्क्रिप्टिव सेक्शन है तभी तो आपका सिलेक्शन है। गाइस डिस्क्रिप्टिव सेक्शन आपको इजीली आपके 50 या 25 मार्क्स होते हैं, उसमें आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। Guys essay writing, letter writing अगर आप अच्छे से इंप्रूव कर सकें, इसमें प्रॉपर टाइम दे सकें, तो भाई आप डिस्क्रिप्टिव सेक्शन में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। और इसी के साथ गाइस अगर आप अपने डिस्क्रिप्टिव सेक्शन में टाइम देते हैं तो गाइस आपका ओवरऑल इंग्लिश सेक्शन भी बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। बिकॉज जब आप अपने राइटअप्स करने चालू करेंगे, अपने लेटर्स लिखने चालू करेंगे, अपने एसेज लिखने चालू करेंगे, तो आप उसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक समझेंगे। आप ये समझेंगे कि कहां मैं और अच्छा कर सकता हूं और कहां इंप्रूव कर सकता हूं, या वोकैबुलरी के नए वर्ड्स ढूंढेंगे, उसको इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश करेंगे, मतलब वोकैबुलरी इंप्रूव होगी आपकी, आपकी ग्रामर इंप्रूव होगी। और अगर और अच्छा कर पाएंगे तो भाई आपके एरर डिटेक्शन में बहुत मदद मिल पाएगी आप लोगों को। बिकॉज आपने कई बार ऐसा देखा होगा कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो एक सेंटेंस को पढ़ के बता देते हैं भाई एरर तो यहाँ है, क्यों? या सुनने से अच्छा नहीं लग रहा या बोलने से अच्छा नहीं लग रहा। वो क्यों? बिकॉज उनके स्किल्स इस तरीके से इंप्रूव हो चुके हैं कि भाई अब वो देखने से ही या पढ़ने से ही या बोलने से ही बता देते हैं कि एरर कहाँ है। और इसी के साथ साथ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, पैरा जंबल, आपके सेंटेंस स्वैपिंग, उन सारे चीजों में आपका डिस्क्रिप्टिव सेक्शन बहुत ज्यादा मदद करेगा आपकी। बट इस चीज में आपको टाइम देने की ज्यादा जरूरत है, ठीक है। और अगर अपनी लास्ट मिस्टेक की बात करें तो भाई वो है not giving enough mocks and not analysing mocks. Guys मैंने अपनी एक और पुरानी वीडियो बना रखी है जिसमें हमने 6 मेजर मिस्टेक्स के बारे में बात करी थी, और उसमें भी मैंने यही बात बोला था आपको कि गाइस मॉक्स देना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइस कितनी भी प्रैक्टिस कर लो, जब तक एक्चुअल एग्जामिनेशन सिनेरियो में नहीं बैठोगे, जब तक एक्चुअल एटमॉस्फेयर को सिमुलेट नहीं करोगे, तब तक कभी भी सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। फिर ना प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में एक घंटे में 100 क्वेश्चन कर पाओगे और ना फिर मेंस एग्जामिनेशन के डिफिकल्ट क्वेश्चंस को हैंडल कर पाओगे, बिकॉज प्रीलिम्स में नर्वस हो जाओगे और मेंस एग्जामिनेशन में फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। तो भाई मॉक टेस्ट देना तो बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है।
अब गाइस आप मान के चलो कि प्रिपरेशन में मॉक टेस्ट आपके राम भगवान की जगह है। भाई राम भगवान जितने इंपॉर्टेंट हैं आपकी रामायण का अंत होने में, उतना ही आपके सिलेक्शन का एंड होने में मॉक टेस्ट बहुत जरूरी है। और अगर एनालिसिस ऑफ मॉक्स की बात करें तो भाई ये तो आपके राम का नाम है। जैसे कि एक कहावत है कि राम से भी बड़ा राम का नाम, वैसे ही अगर मॉक्स आपके भगवान राम है तो एनालिसिस आपके भगवान राम का नाम है। मतलब एनालिसिस करना तो मॉक देने से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर एक मॉक दे रहे हो तो उसको एक बार दो बार अच्छे से एनालाइज करो। अगर प्रीलिम्स का एक घंटे का एक मॉक दे रहे हो तो उसको कम से कम तीन चार घंटे तक एनालाइज करो। मतलब ऐसा एनालाइज करो कि उन सौ के सौ क्वेश्चंस को निचोड़ के पी लो, नोट्स बनाओ, स्क्रीनशॉट्स लो, अच्छे से एनालाइज करो और ये कोशिश करो कि जो गलती उस मॉक में हुई है वो कभी भी आगे ना रिपीट हो, ना किसी और मॉक में और ना किसी और फाइनल एग्जामिनेशन में। और गाइस फाइनली एक और चीज आपको सजेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप किसी मॉक का एनालिसिस कर रहे हो या अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो तो कोशिश ये करो कि एक रजिस्टर ले सको मोटा सा, या अपनी एक अलग से नोटबुक बना सको, या एक डायरी ले सको जिसमें आपने जो भी आज सीखा उसको नोट डाउन कर सको and by the end of the week उसको रिवाइज कर सको। अब बट बच्चे यहाँ पे एक और बहुत बड़ी गलती करते हैं, वो ये है कि वो मॉक्स को ओवरडू कर देते हैं। तो कुछ बच्चे इतने ज्यादा मॉक्स देते हैं कि भाई उनको किसी और चीज का टाइम ही नहीं मिलता। भाई वो एक दिन में तीन तीन मॉक्स देते हैं या एक दिन में दो मॉक्स दे देते हैं और फिर उसके एनालिसिस में लग जाते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि वो एनालिसिस भी पूरा नहीं कर पाते और अगले मॉक में लग जाते हैं, और अगर एनालिसिस कर भी लिया फिर प्रिपेयर नहीं कर पाते किसी चीज के लिए, फिर ना अपने नोट्स बना पाते हैं, ना स्क्रीनशॉट ले पाते हैं, ना रिवाइज कर पाते हैं चीजों को। तो वो भी चीज आपको अवॉइड करनी है because वो भी चीज आपके लिए एक नेगेटिव पॉइंट ही है। तो आपको ऐसे इंप्रूव करना है खुद को, ऐसे आगे परस्यू करना है अपने सिलेक्शन को कि हर चीज अप टू द मार्क हो, हर चीज अप टू द पॉइंट हो, और ऐसे करते हुए आगे चलेंगे तो I am damn sure कि आप लोग अपना सिलेक्शन जरूर ले पाएंगे। So guys I am damn sure कि आप लोगों को आज के वीडियो में कुछ ना कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा, कुछ ना कुछ मिस्टेक समझ आई होंगी जो आप लोग हमेशा करते हुए आ रहे हो। गाइज वो सारे Social Media हैंडल्स हैं जहां पे भी द ALFA Banker आप लोगों की मदद के लिए हमेशा अवेलेबल है। हमसे जरूर कनेक्ट करें अगर कोई भी मिस्टेक करते हैं, कोई भी गलती है, कोई भी डिफिकल्टी है प्रिपरेशन में, जरूर हमसे कनेक्ट करें and we from the Alpha Banker family will try our best कि आपकी हर मिस्टेक को एटमोस्ट अर्जेंसी से सॉल्व कर पाए। ठीक है guys, see you in the next video. Signing off, my name is Chirag Chopra.